हेलो दोस्तों, आज का वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा खास होने वाला है क्योंकि मुझे बार बार कमेंट आ रहे थे कि क्या हम JioPhone Next Smartphone में एयरटेल का सिम कार्ड इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर वोडाफोन आइडिया का सिम कार्ड इस्तेमाल कर सकते हैं या नहीं। तो आज का वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं, तो आप वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा, आपके मन में जो भी डाउट होंगे वो सब क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाल बटन को दबाकर साइड पर आपको घंटी का आइकन मिलेगा, उसे दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर लीजिएगा। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। जैसे कि दोस्तों आप सभी को मैं बता दूं, JioPhone Next जो लॉन्च होने वाला है ना, वो चार नवंबर यानी कि दिवाली के त्यौहार वाले दिन इस स्मार्टफोन को लॉन्च कर दिया जाएगा। ऑफिशियली आप अपने पास के जियो स्टोर, जियो मार्ट पर जाकर इस स्मार्टफोन को खरीद सकते हो। एक हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीज़ में आपको ये स्मार्टफोन मिल जाएगा अगर आप E M I base plan पे लेना चाहते हो, और साथ में आपको चार प्लान भी मिल जाएंगे। आप उनमें से कोई भी प्लान एक्टिवेट करवा के पर मंथ के हिसाब से पैसे पे कर सकते हो। अगर आप बिना ई एम आई बेस पे लेना चाहते हो तो इस स्मार्टफोन को आपको छः हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपीज़ में ये स्मार्टफोन आपको मिल जाएगा। अब हम जहाँ पर बात करते हैं कि इस स्मार्टफोन में क्या आप एयरटेल का सिम कार्ड इस्तेमाल कर पाएंगे या फिर आप वोडाफोन आइडिया कार्ड का सिम कार्ड इस्तेमाल कर पाएंगे या नहीं। तो दोस्तों मैं आप सभी को जहाँ पर बता दूँ, ये जो स्पेसिफिकेशन है ये आपको इनकी ऑफिशियली वेबसाइट पर भी मिल जाएगी। तो इन्होंने जहाँ पर साफ साफ स्पेसिफिकेशन में ही मैंशन कर रखा है कि आपको जियो स्मार्टफोन में ना ड्यूल सिम कार्ड का तो सपोर्ट मिल ही जाएगा, साथ में आपको ड्यूल फोर जी कनेक्टिविटी का भी सपोर्ट मिल जाएगा। और साथ में जहाँ पर लिखा हुआ है dual SIM four G SIM one plus two G plus four G on SIM two, यानी कि आपको ड्यूल फोर जी का सपोर्ट मिल जाएगा इस स्मार्टफोन में। और साथ में आप जियो का भी सिम कार्ड इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आपके पास कोई ऐसा पुराना सिम कार्ड पड़ा हुआ है जो कि टू जी है तो आप उस उस सिम कार्ड को भी इस फ़ोन में मतलब इस्तेमाल कर सकते हो। और साथ में जहाँ पर लिखा हुआ है कि one SIM is P L M N lock to Jio, यानी कि जो पहला सिम है वो जियो से लॉक है। और साथ में जहाँ पर जो आप JioPhone Next Smartphone में जो इंटरनेट कनेक्टिविटी है वो सिर्फ और सिर्फ आप जियो के सिम कार्ड पर ही इस्तेमाल कर पाएंगे। अगर आपके पास एयरटेल का सिम कार्ड है, अगर आप उस सिम कार्ड पर इंटरनेट डाटा इस्तेमाल करना चाहते हो तो वो आप नहीं कर पाएंगे। ये सब डाउट का आप सभी को मैं क्लियर कर दूँ। आप सभी को बार बार कमेंट आ रहे थे कि इंटरनेट डाटा कौन कौन सी सिम कार्ड पर आप इस्तेमाल कर पाएंगे। सिर्फ और सिर्फ आप जियो की ही सिम कार्ड पर इंटरनेट डाटा इस्तेमाल कर पाएंगे, अदर कोई भी सिम कार्ड आप इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। लेकिन आप कॉलिंग के पर्पज़ के लिए आप दोनों सिम कार्ड इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आप कॉलिंग एयरटेल सिम से करना चाहते हो किसी दोस्त को, किसी अपने फैमिली मेम्बर को, तो वो आप कर पाएंगे। लेकिन जहां पर प्राइवेसी लगी है सिर्फ और सिर्फ जियो सिम पर, आप सिर्फ जियो सिम का ही इंटरनेट डाटा इस्तेमाल कर पाएंगे। और साथ में दोस्तों मैं आप सभी को बता दूँ, आप को ना JioPhone Next में अगर आप एयरटेल का सिम कार्ड इस्तेमाल करना चाहते हो ना, तो उसके लिए आपको जियो का भी सिम कार्ड जो है वो फ़ोन में लगाना होगा। कम से कम आपके इस स्मार्टफोन में एक जियो का सिम कार्ड होना चाहिए और बाकी अदर आप कोई भी सिम कार्ड इस्तेमाल कर सकते हो। एयरटेल का भी सिम कार्ड इस्तेमाल कर सकते हो, वोडाफोन आइडिया का भी, आइडिया वोडाफोन का किसी का भी आप सिम कार्ड इस्तेमाल कर सकते हो। एटलीस्ट जियो फ़ोन में आप सभी को एक जियो का सिम लगाना होगा, तभी आप इनमें से कोई भी सिम कार्ड इस्तेमाल कर पाएंगे। अगर आप सिर्फ और सिर्फ एयरटेल का सिम कार्ड इस्तेमाल करने की कोशिश करोगे तो वहाँ पर कुछ भी आपका शो नहीं होगा, सिर्फ और सिर्फ जो आपका फ़ोन में स्लॉट है ना वो इंसर्ट ही दिखाएगा, आपको वहाँ पर शो नहीं होगा, आपका सिम के सिग्नल शो नहीं होंगे। जब आप जियो का सिम लगाएंगे और साथ में आप दूसरे स्लॉट में एयरटेल का सिम लगाएंगे तो आपका जो फोन मतलब फ़ोन में जो कनेक्टिविटी है वो शो हो जाएगी, सिग्नल आना शुरू हो जाएंगे। इसलिए यहाँ पर इन्होंने साफ साफ स्पेसिफिकेशन में मेंशन किया है कि जो वन सिम है वो जियो से लॉक है, कम से कम आपको फ़ोन में जियो का सिम कार्ड इस्तेमाल करना ही करना होगा, फिर आप अदर कोई भी सिम कार्ड इस्तेमाल कर सकते हो जो भी आप चाहो। और साथ में आपको मैंने बता दी ही दिया कि इंटरनेट डाटा सिर्फ और सिर्फ आप जियो की ही सिम कार्ड पर इस्तेमाल कर सकते हो, अदर कोई भी सिम कार्ड आप इस्तेमाल नहीं कर सकते हो इंटरनेट डाटा के लिए। और मैं आपको फिर से बता दूँ, ये स्मार्टफोन चार नवंबर को ऑफिशियली लॉन्च हो जाएगा। फिर आप अपने पास के जियो स्टोर पर जाकर या फिर जियो मार्ट पर जाकर इस स्मार्टफोन को खरीद सकते हो। तो बस यही था आज की इस वीडियो में। वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा।